एक और Haunted Story के Explanation में आपका स्वागत है ये मूवी रिलीज हुई थी 2023 में इस मूवी के IMBD rating है 8.1 मूवी का नाम मैं वीडियो के आखिर में बताऊंगा तो चलिए बिना केसी देरी के इस Haunted Story को explain करते हैं फिल्म की शुरुवात में हमें Max को दिखाया जाता है जो bedroom में bed के नीचे electrical connections को repair कर रहा था सारे circuit और adapters को repair करके वो उसे bed के नीचे रख देता है और फिर अपनी बीवी को आवाज लगाता है लेकिन तभी adapter में छोटा सा short circuit हो जाता है और light हलकी सी blink करती है उसकी बीवी सैरा ब्रश करके उसके bed पे आती है और पूछती है कि बताओ मुझे क्यों बुलाया तो Max बोलता है कि अब सोते वक्त हमें light बंद करने के लिए bed से नीचे नहीं उतरना होगा switch off करने के लिए तो सैरा बोलती है कि क्या light off करने तुम्हारे ससूर आएंगे Max हसते हुए बोलता है कि मैंने light के circuit board में audio sensor लगा दिया है अब जिरिफ clapping करने से light बंद या चालू हो जाएगी ऐसा बोलते ही वो clap करता है और light बंद हो जाती है फिर वो दोबारा से clap करके light को on करतेता है ये देखके सैरा बहुत खुश हो जाती है अब Max सैरा को इस lighting technique को try करने बोलता है सैरा बिलकुल ऐसा ही करती है और वो clap करती है और उसके clap करते ही circuit में spark होता है और light off हो जाती है सैरा मैक्स को बोलती है कि ये तो बहुत ही कमाल की चीज है और फिर वो दोबारा से clap करके light on करती है लेकिन जैसे ही light on होती है वो देखती है कि bed पे max नहीं है तो सैरा इधर उदर देखती है और max को आवाज लगाती है सैरा को ये सब एक प्राइंक लगता है इसलिए वो सोने चले जाती है और blanket ओड के ताली बजा के light off करती है लेकिन जैसे ही अंदेरा होता है उसके bed पे एक साया सा दिखता है जो उपर की तरफ उठ रहा था और जब सैरा इस साय के blanket को हटाती है तो उसे max दिखाई देता है वो थोड़ी सी चौक जाती है फिर सैरा ताली बजाती है और light on होते ही उसे max नहीं दिखता अब सैरा को वाकई में डर लगने लगता है वो थोड़ी से घबरा भी जाती है वो max को इधर उधर कमरे में ढूडने लगती है वो बैड के नीचे देखती है वो बैड के बगल में देखती है लेकिन उसे max कहीं नहीं दिखाई देता तब उसे समझ में आता है कि light off होते ही max अंधेरे में गायब हो गया है अब उसी पल उसका एक बेटा आ जाता है जिसका नाम होता है Alex और वो अपनी मा को देखके ताली बजाने लगता है लेकिन उसकी मा उसे रोकने से पहले ही वो Alex ताली बजा देता है और light off हो जाती है और वो देखता है कि कमरे में उसकी मा नहीं होती इसका मतलब अब ये लड़का हो चुका है बे सहारा और इसके माबाप अंधेरे साय में कहीं खो चुके है और ये short movie हो जाती है खत सो दोस्तों I hope ये डरावनी श्टोरी आपको पसंद आई होगी इस movie का नाम है क्लाक क्लाप जिसकी IMBD rating है 8.1 सो फ्रेंड्स जाते जाते प्लीज लाइक सब्सक्राइब और शेर जरूर करें तिल देन टेक क्या लव यू बाई बाई